दोस्तों नमस्कार। भरोसा नहीं था, उम्मीद नहीं थी, लेकिन मोहर लग गई। और राजनीतिक तौर पर भारत में 2024 का चुनाव एक ऐतिहासिक चुनाव है। इसकी बड़ी वजह यह नहीं है कि दरअसल 400 पार का नारा मौजूदा राजनीतिक सत्ता लगा रही है। इसकी बड़ी वजह यह है कि 543 में से 400 सीटों पर मुकाबला सीधे होगा, यानी राजनीतिक तौर पर गठबंधन आमने सामने अगर एनडीए और इंडिया की शक्ल में है, तो दूसरा सच यह भी है कि इससे पहले इमरजेंसी के बाद के चुनाव में ही इस देश में 373 सीटों पर पक्ष और विपक्ष यानी सत्ता और विपक्ष आमने सामने थे। इस बार वो रिकॉर्ड भी टूट रहा है। कुछ राज्यों को अगर आप छोड़ दीजिएगा तो उसमें पश्चिम बंगाल है, उसमें उड़ीसा है, उसमें आंध्र प्रदेश है, उसमें तेलंगाना है, उसमें केरल है, उसमें पंजाब है। यहां पर सीधा मुकाबला नहीं है, लेकिन बाकी तमाम सीटों पर सीधा मुकाबला, यानी 2019 में जिस बात का जिक्र लगातार होता है कि bjp को 23 करोड़ वोट मिले थे, लेकिन दूसरी तरफ congress 12 करोड़ पर अटक गई थी। लेकिन अगर इंडिया गठबंधन के दायरे में मौजूदा स्थिति को टटोलिएगा तो हो सकता है ये 23 करोड़ वोट जो bjp को मिले थे उससे ज्यादा तकरीबन डेढ़ पौने दो करोड़ वोट और जुड़ जाएंगे इंडिया गठबंधन के हिस्से में। तो मैथमेटिक्स तो बहुत साफ कहती है कि अगर एक तरफ bjp होगी और दूसरी तरफ अगर इंडिया गठबंधन होगा तो bjp के लिए बहुत मुश्किल वक्त है। लेकिन एक दूसरी परिस्थिति कहती है bjp को इसीलिए राज्य दर राज्य, सीट दर सीट गठबंधन के साथी चाहिए थे, इसीलिए गठबंधन बनाते बनाते वो 44 राजनीतिक दलों को अपने साथ जोड़ती चली गई। और राजनीतिक तौर पर विपक्ष कहीं कमजोर हो जाए, चाहे उस पॉलिटिकल पार्टी से आया हुआ नेता चुनाव लड़े या ना लड़े, लेकिन इस परिस्थिति में भी विपक्ष को कमजोर कर दिया जाए तो खुद को मजबूत अपने आप खड़ा पा लेंगे। तो राजनीति की एक ऐसी लकीर इस देश के भीतर पहली बार खींची है, खास तौर से गठबंधन वाले राज्यों को लेकर, जिसके दायरे में बिहार है, जिसके दायरे में उत्तर प्रदेश है, जिसके दायरे में झारखंड है, जिसके दायरे में महाराष्ट्र है, जिसके दायरे में जम्मू कश्मीर भी है। हालांकि जम्मू कश्मीर के भीतर पीडीपी और नेशनल कॉन्फ्रेंस के बीच समझौता नहीं हुआ है, वहां वो आपस में टकराएंगे जरूर। लेकिन इन सब से हटकर अगर इस देश के भीतर में 400 सीटों का आकलन कीजिएगा तो एक झटके में आपके सामने दो सवाल सबसे बड़े होंगे। क्या वाकई 400 पार का नारा जो लगाया जा रहा है वो सीधे मुकाबले में कहीं मुश्किल हालात तो पैदा नहीं कर देगा? और दूसरी परिस्थिति है कि जिन आरोपों का पुलिंदा लेकर लगातार प्रधानमंत्री अलग-अलग जगहों पर रैलियां कर रहे हैं, कहीं वही सारी चीजें उन्होंने खुद तो नहीं की है। आज महाराष्ट्र में मोहर लग गई। महाराष्ट्र में congress 17 सीटों पर चुनाव लड़ेगी, शिवसेना जो उद्धव ठाकरे की है वह 21 सीटों पर चुनाव लड़ेगी और एनसीपी जो है वह 10 सीटों पर चुनाव लड़ेगी। इन परिस्थिति के बीच एक बात साफ हो गई कि महाराष्ट्र के भीतर वन टू वन का मुकाबला तय हो गया। और ध्यान दीजिए, जो पहले 102 सीटों पर पहले चरण में मतदान होना है, उसमें महाराष्ट्र की राजनीति की शुरुआत विदर्भ से होगी और विदर्भ में congress दूसरे किसी भी राजनीतिक दल की तुलना में कहीं ज्यादा मजबूत है। जिन सीटों पर चुनाव होना है वहां पर congress चुनाव लड़ रही है, वो चाहे नागपुर हो, चाहे रामटेक हो, चाहे चंद्रपुर हो, चाहे गढ़चिरौली हो, चाहे भंडारा हो। इन जगहों पर चुनाव पहले फेज में होना है और वहां पर congress के उम्मीदवार चुनाव मैदान में है। सहयोगी तौर पर शिवसेना और एनसीपी की क्या मदद मिल सकती है, यह एक फार्मूले की दूसरी लकीर है जिसमें वोट ट्रांसफर का मसला है। लेकिन इसकी दूसरी हकीकत यह भी है कि अजीत पवार जो किसान विरोधी कैसे रहे, वह जिस समय डिप्टी सीएम थे उस वक्त उनकी जो बात कही गई थी जब सिंचाई के पानी का जिक्र था, उस दौर में उनका जो टीका टिप्पणी थी उसको किसानों ने बहुत बुरे तौर पर लिया था। विदर्भ का पूरा इलाका किसानों से पटा पड़ा है। आदिवासी भी हैं चंद्रपुर, गढ़चिरौली में, भंडारा में, यहां पर आदिवासियों की तादाद भी है। लेकिन इन दोनों परिस्थिति के बीच में अजीत पवार और एकनाथ शिंदे दोनों की राजनीति फिट बैठती नहीं है। तो विदर्भ के भीतर से महाराष्ट्र में ऐलानिया तौर पर पहले चरण का जब मतदान होगा उसका असर किस रूप में पड़ेगा, यह पहला सवाल अपने जहन में रख लीजिए। दूसरा सवाल यह है कि जिस लिहाज से विदर्भ, मराठवाड़ा, पश्चिमी महाराष्ट्र और मुंबई चार जगहों को अलग-अलग हिस्से में बांटा गया है, उसमें सबसे बड़ी बात यह है कि जिस मराठा वोट के आसरे bjp को यह लग रहा है कि एकनाथ शिंदे के आसरे वह सेंध लगा देंगे, वह मुश्किल हालात उनके सामने खड़ी हो गई है, क्योंकि वहां वन टू वन की स्थिति कहीं पर एनसीपी से टकराना है और कहीं उद्धव ठाकरे की शिवसेना से टकराना है। दूसरी परिस्थिति ऐसा नहीं है कि अजीत पवार के अनुकूल सब कुछ है, इसके लिए तो बारामती ही एक बार चले जाइए। बारामती में अगर अजीत पवार अपनी पत्नी को जिता देते हैं तो एक झटके में शरद पवार और उनकी राजनीति खत्म हो जाएगी। लेकिन अगर शरद पवार अपनी बेटी सुप्रिया सुले को जिता देते हैं तो फिर अजीत पवार की समूची राजनीति जो गठबंधन के आसरे bjp के साथ खड़े हैं, समूची सौदेबाजी एक झटके में खत्म हो जाएगी। राजनीति का ऐसा मिजाज इससे पहले अलग-अलग राज्यों में कभी नहीं था। बिहार के भीतर भी वन टू वन की स्थिति और उत्तर प्रदेश में भी चाहे ज्यादा सीटों पर समाजवादी पार्टी चुनाव लड़ रही है, लेकिन इस पूरे दौर से अगर आप परखेंगे तो बीएसपी गायब है। और राजनीतिक तौर पर बीएसपी के गायब होने का मतलब उसके वोट कहां ट्रांसफर होंगे। अगर नगीना में लग रहा है कि वह चंद्रशेखर आजाद के हिस्से में चले जाएंगे, वह चुनाव जीत जाएंगे, तो अगला सवाल यह भी है कि फिर चंद्रशेखर आजाद को अखिलेश यादव ने साथ क्यों नहीं लिया? वह किसी दूसरी ताकत को उत्तर प्रदेश में पनपने देना नहीं चाहते थे, या फिर राजनीतिक तौर पर वो समझ गए कि दरअसल समाजवादी पार्टी के हिस्से में अगर जिस पीडीए के आसरे वो चल रहे हैं उसमें दलित वोट अगर उनके भरोसे नहीं आएगा तो मुश्किल होगी। लेकिन इस पूरे चकाचौंध में आप ध्यान दीजिए, bjp का जिक्र जातिगत राजनीति और वन टू वन की परिस्थिति से गायब है। तो आइए जरा एक एक करके राज्यों की परिस्थिति को खोलें, लेकिन उससे पहले हमें लगता है आज महाराष्ट्र का जिक्र इसलिए भी जरूरी है क्योंकि महाराष्ट्र में कल जब प्रधानमंत्री मोदी पहुंचे थे, वह जिन बातों का जिक्र कर रहे थे महाराष्ट्र के संदर्भ में, उससे पहले दो बात याद कर लीजिए। हर कोई जानता है कि महाराष्ट्र में जो सत्ता पलटी, शिवसेना टूटी और उस दौर में जो राज्यपाल की भूमिका थी, सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में मोहर लगा दी कि दरअसल राज्यपाल की भूमिका असंवैधानिक थी। सबको पता है कि कैसे शिवसेना को तोड़ा गया, उसमें कितनी बड़ी भूमिका ईडी और सीबीआई की रही और इनकम टैक्स के अधिकारियों की भी रही। लेकिन इन सब से हटकर अगर उस पूरे प्रकरण को अगर आप याद कर लीजिए और उसके बाद कोई आपसे कहे कि प्रधानमंत्री के भाषण के इस हिस्से को सुन लीजिए जो कल वो चंद्रपुर में कह रहे थे। चंद्रपुर वो जगह है जहां 2019 में congress चुनाव जीती थी। इस बार जो उम्मीदवार जीते थे उनकी मृत्यु के बाद उनकी पत्नी को टिकट दिया गया है। तो चंद्रपुर इस लिहाज से कहीं ना कहीं bjp के लिए और मुश्किल वाला सबब है और ये विदर्भ के हिस्से का है। वहां पर राजनीतिक तौर पर मुश्किल उस शिवसेना और इस bjp के बीच तालमेल नहीं है, बल्कि अब नई शिवसेना है और वो bjp है जो एक लिहाज से पूरे विदर्भ में मुश्किल में है। लेकिन बहरहाल जो पूरी राजनीति महाराष्ट्र के भीतर विधायकों की खरीद फरोख्त से लेकर तोड़ने से लेकर सत्ता को डिगाने तक की हुई, उसके बाद प्रधानमंत्री के भाषण का इस हिस्से को कम से कम जरूर सुनिए।
जब ये indiaalliance वाले ढेर सारी साजिशें करके जनादेश लूटकर राज्य की सत्ता में पहुंचे, तो भी इन्होंने सिर्फ और सिर्फ खुद का ही विकास किया, परिवार का ही विकास किया।
किसका कितना हिस्सा होगा, कौन सा ठेका किसको मिलेगा, मलाईदार पोस्ट किसके खाते में कितनी आएगी, ये पूरे महाराष्ट्र का भविष्य इन्होंने अपने इसी हिसाब किताब के भेंट चढ़ा दिया।
दरअसल महाराष्ट्र में congress के हिस्से में जो टिकट आई है उसमें चंद्रपुर जो विदर्भ के हिस्से में आता है, गढ़चिरौली, भंडारा, अकोला, रामटेक, अमरावती, नागपुर। इसके अलावे जिन जगहों पर उसकी मौजूदगी है वो लातूर है, जालना है, धुले है, नंदुरबार है, नांदेड़ है, सोलापुर है, पुणे है, कोल्हापुर है और मुंबई की दो सीट है, मुंबई उत्तर मध्य और मुंबई उत्तर। लेकिन बड़ा सवाल है कि शिवसेना अपनी मौजूदगी मुंबई के भीतर जताना चाहती है और इस पर शरद पवार ने भी सहमति जताई, जो लग रहा था कि कहीं चीजें उलझ जाएंगी। इसलिए ध्यान दीजिए, चाहे वो मुंबई दक्षिण मध्य हो, मुंबई नॉर्थ ईस्ट हो, मुंबई उत्तर पश्चिम हो, मुंबई दक्षिण हो, कल्याण का इलाका हो, ठाणे का इलाका हो, पश्चिमी महाराष्ट्र में नासिक का इलाका हो, पालघर का इलाका हो, इन तमाम जगहों पर शिवसेना की मौजूदगी है। और खास तौर से मराठवाड़ा और जिन इलाकों में शरद पवार की पहुंच और पकड़ की बात होती है वो बारामती का इलाका है, वो शिरूर है, वो डिंडोरी है, वो सतारा है, वो मांडा है, वो बीड़ है, वो अहमदनगर है, वह भिवंडी का इलाका है। राजनीतिक तौर पर बड़े सिलसिलेवार तरीके से पूरे महाराष्ट्र को अगर आप परखिएगा तो ध्यान नजर आएगा कि दरअसल इन जगहों पर bjp के सामने अब वह मुश्किल आने वाली है जो इससे पहले 2014 और 2019 में नहीं आई थी। पिछले चुनाव में सिर्फ 28 परसेंट, सत्ताईस पॉइंट आठ परसेंट bjp को मिले थे। दूसरी तरफ शिवसेना को भी लगभग साढ़े तेईस परसेंट वोट मिले थे। वह वोट आपस में ट्रांसफर हुआ था शिवसेना और bjp का। अब शिवसेना बीच से फट गई, एनसीपी भी बीच के हिस्से से बट गई, उसके पास भी लगभग साढ़े पंद्रह सोलह परसेंट वोट था, वह भी बट गई। अगर केमिस्ट्री और फिजिक्स दोनों को मिला दीजिएगा यहां पर और उसके जरिए जो नया फार्मूला निकलता है वो बहुत साफ तौर पर बतलाता है कि अगर वन टू वन की स्थिति है तो फिर सीटों को लेकर जीत हार भी वन टू वन की होने वाली है। तो क्या 48 में से 24-25 के आगे bjp बढ़ नहीं पाएगी पूरे गठबंधन के साथ? और दूसरी तरफ पूरे गठबंधन के साथ यह भी 24-25 पे आके अटकेंगे। यह फिलहाल फार्मूला बतलाता है, लेकिन बात उसके आगे चलिए। दरअसल वन टू वन की स्थिति इसलिए कहीं ना कहीं मुश्किल हालात bjp के लिए पैदा करती है। जब वो 400 पार का नारा लगा रही है तो ऐसे में हमें लगता है कुछ शहरों को याद कीजिए, इस देश के भीतर अलग-अलग जगहों पर कितने वोट से bjp जीती थी। जैसे मछली शहर, यहां पर बीएसपी को उसने हराया था, लेकिन जीती थी सिर्फ एक सौ इक्यासी वोट से। खूंटी का इलाका जो रांची में, रांची के करीब है, झारखंड में पड़ता है, एक हजार चार सौ पैंतालीस वोट से जीती थी, congress को हराया था। चामराजनगर, यहां पर भी congress को हराया था और वोट सिर्फ उसको जो जीत मिली थी एक हजार आठ सौ तेरह वोटों से। अगर आप बंगाल चले जाइएगा तो वर्धमान दुर्गापुर का जो इलाका, यहां ढाई हजार से भी कम वोट से bjp जीती थी और उसने टीएमसी को हराया था। दिल्ली के बगल में मेरठ है, जहां से इस वक्त अरुण गोविल चुनाव लड़ रहे हैं। यह सीट भी चार हजार सात सौ वोट से ही bjp जीत पाई थी और उसने वहां पर बीएसपी को हराया था। मुजफ्फरनगर में चले जाइए, यह भी छह हजार पांच सौ वोट से ही bjp जीत पाई थी। छत्तीसगढ़ के कांकेर में चले जाइए, वहां भी bjp 6914 वोट से ही जीत पाई थी। रोहतक में 7500 वोट से ही bjp जीत पाई थी। संबलपुर में नौ हजार एक सौ बासठ वोट से ही जीत पाई थी। दमन दीव में भी 9942 वोट से जीत पाई थी। यह मैसेज इसलिए है क्योंकि 10,000 के नीचे की स्थिति और इस देश के भीतर में वन टू वन की स्थिति, और माना यह जाता है कि जो फ्लोटिंग वोट होते हैं, खासतौर से जो पचास हजार के दायरे में चलते हैं, यानी पच्चीस हजार वोट कभी भी किसी भी पक्ष में जा सकते हैं लोकसभा चुनाव के भीतर में, और वन टू वन की स्थिति जो बतलाती है इस देश के भीतर में, जो पिछले चुनाव में नहीं स्थिति बनी थी, उस लिहाज से देखिए तो इस देश की तकरीबन सीधे तौर पर लगभग 77 से 80 सीटें ऐसी हैं जो सीधे तौर पर bjp को प्रभावित करने वाली है। यहां पर कुछ जगहों की स्थिति ऐसी है कि अगर पिछले चुनाव के वोट भी अगर एनडीए गठबंधन के साथ आप जोड़ दीजिए और दूसरी तरफ bjp के साथ जो bjp के साथ नए राजनीतिक दल मिले हैं उनको भी जोड़ दीजिए, तो भी bjp के लिए मुश्किल हालात है अगर 2019 की हवा चल पड़ी है तो भी। तो क्या राजनीतिक तौर पर एक ऐसी स्थिति महाराष्ट्र खास तौर से शिवसेना से अलग होना, यह बहुत खतरनाक फैसला रहा bjp के लिए, या जिस लिहाज से वो शिवसेना को सोच रही थी उस लिहाज से उसके लिए यह भारी पड़ गया। इसकी दूसरी स्थिति बिहार के भीतर में है। बिहार की 40 सीट भी बड़ी मायने रखती है और 48 सीट महाराष्ट्र की। 40 सीटों के भीतर जब आप जाइएगा तो वहां की स्थिति को भी अगर देखिएगा तो वह भी वन टू वन की स्थिति जो नजर आती है उसमें आरजेडी के साथ भी कई ऐसी सीटें थी जहां बहुत कम वोट बैंक से bjp को जीत मिली थी। लेकिन बात इससे साफ नहीं होगी, साफ इससे होगी कि अगर क्या वाकई नीतीश कुमार 2019 वाले नीतीश कुमार हैं, क्या वो गठबंधन उसी रूप में मौजूद है, या इस दौर में आरजेडी, congress, लेफ्ट और उसके साथ छोटे राजनीतिक दल, चाहे उसमें मांझी की पार्टी का जिक्र हो रहा हो या फिर किसी दूसरी छोटी पार्टी का हम का जिक्र हो रहा हो या दूसरी पॉलिटिकल पार्टी का जिक्र हो रहा हो। कल वहां पर अमित शाह पहुंचेंगे, उसके बाद फिर से प्रधानमंत्री मोदी को भी 16 तारीख को जाना है। इससे पहले भी प्रधानमंत्री मोदी बिहार में दो रैलियां करके आ चुके हैं। नीतीश कुमार उनके साथ नजर आते हैं। लेकिन सवाल यह है कि विधानसभा चुनाव में जितनी तेजी की रफ्तार के साथ आरजेडी बढ़ी, उसके बाद नीतीश कुमार ने भी उस दौर में मान लिया था कि मुश्किल हो सकती है, इसीलिए उन्होंने पाला बदला, लेकिन वह इस पाले बदलने के दौर को पचा नहीं पाए और राजनीतिक तौर पर जब वो वापस चले गए तो नीतीश कुमार का कद और तेजस्वी के कद में बड़ा फर्क हो गया। तेजस्वी इस दौर में चूंकि सत्रह महीने सत्ता भी चला चुके थे और राजनीतिक तौर पर जो सफलता उन्होंने नौकरी देने के मामले में अपने हिस्से में ली, उसको कोई खारिज भी नहीं कर पाया। शायद यही वजह है कि बिहार के भीतर भी congress लेफ्ट और आरजेडी गठबंधन और इसके साथ मांझी का सहयोग, ये सारी परिस्थिति बतला रही है कि इस दौर में मांझी bjp के साथ, जिक्र हम bjp के साथ है, लेकिन मांझी का जो वोट बैंक है उस वोट बैंक के आसरे की राजनीति कहीं ना कहीं परेशान bjp को कर रही है और यह परेशानी अपने तौर पर मांझी के साथ भी है। तो क्या यह माना जा सकता है कि अब की स्थिति में लगातार बिहार और महाराष्ट्र की रैलियां एक के बाद एक अमित शाह और नरेंद्र मोदी जो लगातार कर रहे हैं, वो जान चुके हैं कि गठबंधन वाले राज्यों में ही उनके सामने मुश्किल आने वाली है और यह मुश्किल हालात झारखंड में भी आएगी। क्या यह स्थिति है? tejashwiyadav कहते हैं कि अब तीन सौ पैंसठ दिन भी आ जाएं, लेकिन बिहार की राजनीति का रंग इस दौर में बदल चुका है।
प्रधानमंत्री जी को तो कम से कम जो स्थिति है तो तीन सौ पैंसठों दिन आएंगे तो भी उनको हार तय है। आप एक बात समझ लीजिए, जो प्रधानमंत्री जी सबसे ज्यादा bjp के लोग अगर डरे हुए हैं तो बिहार से डरे हुए हैं, तो वो तो अपनी पूरी ताकत लगाएंगे और वो तो छोड़िए अपने जांच एजेंसियों को तो दिन भर यहीं रखे हुए हैं, तो वो सब हम लोगों को पता है। आए प्रधानमंत्री हो, गृह मंत्री हो, आए, लेकिन हाथ जोड़ करके निवेदन है कि मुद्दे की बात करें, किसान के बारे में बात करें, बिहार के विशेष राज्य के दर्जे के बारे में बात करें, बिहार के स्पेशल पैकेज के बारे में बात करें, नौकरी के बारे में बात करें, पलायन कैसे बिहार में रोकेंगे इसकी बात करें।
सवाल सिर्फ बिहार का नहीं है, सवाल तो संयोग से बंगाल का भी है और उड़ीसा का भी है, क्योंकि राजनीतिक तौर पर अगर 2019 के चुनाव की हवा को आप एक आदर्श हवा bjp के लिए मान भी लेते हैं तो भी यह सवाल रहेगा कि इस दौर में बीजेडी जिन जगहों पर, यानी नवीन पटनायक जिन जगहों पर हारे, वह सीटें क्या इस दौर में bjp जीत नहीं पाएगी? बहुत कम मार्जिन से जीत मिली थी, यानी फ्लोटिंग वोट जो माना जाता है, अगर उसके दायरे में सिर्फ 30 से चालीस हजार वोट को भी रख दीजिएगा तो फिर उड़ीसा के भीतर संबलपुर, बालासोर, बोलांगीर, भुवनेश्वर, कालाहांडी, मयूरभंज, ये ऐसी जगह पर हैं जहां पर bjp बहुत कम मार्जिन से जीती और इस बार परिस्थिति वहां भी पलट सकती है। यानी राजनीतिक तौर पर जिस गठबंधन की सोच bjp से निकल कर आई थी कि बीजेडी के साथ वो गठबंधन कर ले, वह हो नहीं पाया। दूसरी तरफ bjp इस बात को लेकर लगातार ताली बजाती रही कि दरअसल ममता बनर्जी अपने बूते लड़ रही है तो मुकाबला त्रिकोणीय होगा। एक बात तो समझ लीजिए कि इस देश के भीतर में अब वोटर ये मान चुका है कि उसे बटना नहीं है और इस देश के तमाम राज्यों के चुनाव जो 2019 के बाद हुए, वहां पर खुले तौर पर यह बार-बार नजर आया कि वोटर मानकर चलता है कि किसे जिताना है या किसे हराना है, और आमने सामने की परिस्थिति में इस देश के वोटर की मानसिकता भी खड़ी हो गई है। इसीलिए उत्तर प्रदेश में जरा सोचिए congress को सिर्फ 3% वोट मिले, जरा सोचिए वामपंथी गायब हो गए बंगाल की जमीन से विधानसभा चुनाव के भीतर, जरा सोचिए जेडीएस की क्या हालत हो गई कर्नाटक के भीतर, इन सब के बीच तेलंगाना में बीआरएस की क्या हालत हो गई। ये सारी परिस्थिति बताती है कि वन टू वन की स्थिति मानसिक तौर पर वोटर तैयार था और अब राजनीतिक तौर पर कैंडिडेट भी अगर तैयार है तो क्या स्थिति होगी, क्योंकि पश्चिम बंगाल के भीतर के आंकड़े भी बहुत साफ बताते हैं कि झारग्राम हो, कोच बिहार हो और दुर्गापुर हो, बहुत कम मार्जिन से यहां पर bjp जीती थी। यहां तक कि पटना यानी पाटलिपुत्रा की सीट जो है वह भी उनचालीस हजार वोटों से ही सिर्फ यहां पर bjp को जीत मिली थी, रविशंकर प्रसाद जीते थे यहां पर। लेकिन सवाल अब उसके आगे का है। इस दौर में जो अलग-अलग राज्यों के गठबंधन है वहां तो वन टू वन की परिस्थिति है और जहां पर वन टू वन की परिस्थिति नहीं है वहां पर क्या होगा, और यह सवाल सबसे बड़ा तेलंगाना और आंध्र प्रदेश का है। आंध्र प्रदेश में चंद्रबाबू नायडू के साथ bjp खड़ी है। सवाल यह है कि bjp को आंध्र प्रदेश कहीं भी स्वीकार करने की स्थिति में पिछले चुनाव में नहीं आया, तो क्या इस बार उसके कंधे पर सवार होकर चंद्रबाबू नायडू को लाभ मिलेगा या इसका घाटा हो जाएगा? यह एक नई परिस्थिति चंद्रबाबू नायडू के लिए मुश्किल हालात है राजनीतिक तौर पर, क्योंकि जब आप किसी पार्टी से मिल जाते हैं उसके बाद उस पार्टी की भूमिका उस राज्य के वोटरों को लेकर क्या होगी, यह सवाल कर्नाटक के भीतर जेडीएस के साथ समझौता होने के बावजूद है और यह सवाल कहीं ना कहीं तेलंगाना के भीतर भी रेंग रहा है। हालांकि तेलंगाना के भीतर समझौता ना हो यह bjp के हक में है और जब यह हक में है तो उसी का असर आप देख सकते हैं कि इस दौर में जो वहां के मुख्यमंत्री पूर्व थे उनकी बेटी वह इस वक्त जेल में है, दिल्ली के शराब घोटाले के खेल में।
उनको छोड़ना नहीं छोड़ना कहा जाता है राजनीतिक तौर पर एक निर्णय था, लेकिन इस परिस्थिति में अगर दिल्ली के चुनाव, पंजाब के चुनाव जहां पर आम आदमी पार्टी की मौजूदगी है, तो आज इस बात की मुहर लग गई कि अब केजरीवाल चुनाव तक बाहर नहीं निकलेंगे। उनकी तमाम बातों को खारिज कर दिया गया और हाईकोर्ट ने जब उनकी अर्जी खारिज की तो वो बड़ा मुश्किल सवाल यह है कि अब उनकी बाहर की यात्रा हो भी पाएगी या नहीं हो पाएगी, क्योंकि खुले तौर पर कोर्ट ने अपने फैसले में इस बात का जिक्र किया कि हवाला के जरिए पैसा आया, जो कैश के जरिए चुनाव में इस्तेमाल किया गया वो हमारी पकड़ में चाहे नहीं आया, लेकिन पैसा आया, इसके सबूत हमारे पास हैं। हाईकोर्ट ने खुले तौर पर कहा कि दरअसल चुनाव होने वाले हैं, इस तारीख को तो केजरीवाल याद रखे, इसको अदालत या ईडी क्यों याद रखे। और फिर यह भी कह दिया गया कि दरअसल जो घपला घोटाला या मनी लॉन्ड्रिंग का आरोप अरविंद केजरीवाल पर है वो पर्सनल कैपेसिटी में भी है और बतौर कन्वेनर आम आदमी पार्टी के तौर पर भी है। यानी राजनीतिक तौर पर bjp ने जो दाव चला है वह केजरीवाल को जेल में डालकर सियासी तौर पर जीत का दावा है। लेकिन दूसरा पक्ष इसका यह भी है कि अगर इस देश के भीतर में चुनी हुई सरकार और उसका मुख्यमंत्री जेल में है तो क्या भावनात्मक तौर पर अगर bjp का यह दाव उल्टा पड़ जाए, हालांकि कोर्ट ने कहा इसका केंद्र सरकार से कुछ लेना देना नहीं है, ये तो केजरीवाल और ईडी के बीच का मसला है, लेकिन जब देश चुनाव के बीच हो तो राजनीतिक तौर पर क्या असर कैसे किस रूप में होगा ये अब बताने की जरूरत होनी नहीं चाहिए। जब आम आदमी पार्टी खुलकर अब यह कहने से चूक नहीं रही है कि यह शायद इस दौर की सबसे बड़ी पॉलिटिकल साजिश है।
कि ये पूरा का पूरा मामला भारत की राजनीति में आजादी के बाद से लेके सबसे बड़ा राजनीतिक षड्यंत्र है। एक गहरी साजिश के तहत यह मामला बनाया गया है और इस मामले के पीछे किसी घोटाले की जांच का मकसद नहीं है। दिल्ली की प्रचंड बहुमत से चुनी हुई अरविंद केजरीवाल को गिराने और खत्म करने का मकसद है।
वे पलटे जाते हैं। हम सुप्रीम कोर्ट जाएंगे और हमें सुप्रीम कोर्ट पे बहुत भरोसा है कि जैसे माननीय सुप्रीम कोर्ट ने संजय सिंह जी को रिलीफ दिया, लाख हाई कोर्ट के फैसले के बाद संजय सिंह जी को रिलीफ दिया, हमें पूरी उम्मीद है कि अरविंद केजरीवाल जी के मामले में माननीय सुप्रीम कोर्ट रिलीफ देगा।
पांच सवाल हैं, ये ऐसे सवाल हैं जो दिल्ली से भी जुड़े हैं, पंजाब से भी, ये सवाल इंडिया गठबंधन से भी जुड़े हैं और bjp से भी जुड़े हैं। इस दौर में प्रधानमंत्री मोदी की साख से भी जुड़े हैं और शायद इस दौर में bjp के साथ खड़े राजनीतिक दल जो 44 के करीब हैं उनसे भी जुड़े हैं। पहला बड़ा सवाल यह है, क्या प्रधानमंत्री मोदी 400 पार के नारे के आसरे इस देश के वोटरों के भीतर यह कहीं ना कहीं बात को भेद चुके हैं कि यह चुनाव एक तरफा है और 400 पार की जीत मिलने वाली है? क्या यह हो चुका है? दूसरा सवाल, bjp के साथ जितने भी राजनीतिक दल खड़े हैं, अगर वो जानते हैं कि bjp अपने हक के हिसाब से राजनीति को साधती है और साथ खड़े व्यक्ति या पार्टी को वह डंप करने से चूकती नहीं है, तो क्या उन पार्टियों के भीतर अब यह सवाल बड़ा है कि अपने अपने इलाके में उनकी जरूरत है bjp के हिस्से में उनके वोट बैंक भी चले जाएं, यानी वोट ट्रांसफर भी हो जाएं, या फिर उसमें भी वह सेंध साथ खड़े होकर भी लगा सकते हैं क्या? क्योंकि एक बड़ी कतार है इस दौर में जो दबाव के साथ bjp के साथ खड़ी हुई। तीसरा सवाल इस दौर में इंडिया गठबंधन से जुड़ा है, जो राजनीतिक तौर पर भारत की राजनीति में विपक्ष की एकजुटता और इस देश के भीतर मोदी की सत्ता को चुनौती देते हुए एक साथ खड़े होने की सोच थी, उसकी भी असल परीक्षा इसी चुनाव में है। चौथा सवाल है इस देश के जो तमाम छत्रप हैं, जो इंडिया गठबंधन के साथ आए या जो bjp के साथ एनडीए में चले गए, इन गठबंधनों का भविष्य क्या होगा? संयोग से वह भी इस चुनाव के दायरे में आकर सिमट गया है, क्योंकि सबको पता है कि 2024 का चुनाव का परिणाम, जिसमें 400 पार की परिस्थिति क्या गुल खिलाएगी और मोदी के हार की परिस्थिति इस देश में कौन से नायाब स्थितियों को राजनीतिक तौर पर पैदा कर देगी। और पांचवां सवाल है, क्या वाकई इस दौर में लोकसभा चुनाव में बड़ी भूमिका चुनाव आयोग की है, इस देश की जांच एजेंसियों की है? इस देश के भीतर सीआरपीएफ और तमाम सुरक्षा कर्मियों की मौजूदगी जो चुनाव के दिन होगी, उनकी भी बड़ी भूमिका है क्या? क्योंकि वन टू वन की स्थिति में वोटर तैयार है, राजनीतिक दल तैयार है और 400 सीटों पर अगर सीधा मुकाबला आमने सामने का है तो उसके दायरे में इस देश के भीतर का तकरीबन 70 करोड़ वोटर सीधे तौर पर आ जाता है। पिछले चुनाव के हिस्से में लेकर आइएगा तो तकरीबन वहां पर जो वोटिंग हुई थी इन 400 सीटों पर, वह वोटिंग तकरीबन 36 से 38 करोड़ के बीच की वोटिंग थी, जिसमें एक बड़ा हिस्सा bjp के हक में गया, लेकिन उससे ज्यादा बड़ा हिस्सा उस दौर में चाहे congress के हिस्से में नहीं गया, लेकिन अगर उसकी तुलना इस दौर में इंडिया गठबंधन से कीजिएगा तो वह उनके साथ आकर खड़ा हो जाएगा। यानी एक तरफ तकरीबन 17 करोड़ bjp के हक के वोटर और दूसरी तरफ तकरीबन 20-21 करोड़ वोटर इंडिया के पक्ष में। यह राजनीति क्या कहती है, यह सवाल नहीं है। सवाल यह है कि जीत को लेकर जिस घोड़े को इस देश में दौड़ाया जा चुका है, अब उसकी एक लकीर खिंच चुकी है। उस पार मोदी के 400 पार के नारे की गूंज है और इस पार वन टू वन की स्थिति है। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया।